नमस्कार, आप देख रहे हैं Kesaria News और मैं हूं आपके साथ सोनी श्रीवास्तव। जिला कोर्ट में केंद्रीय मंत्री jyotiradityasindhia और उनके दो समर्थक मंत्रियों के खिलाफ दायर परिवाद के मामले में सोमवार को सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट में पुलिस अधीक्षक ने मामले की स्टेटस रिपोर्ट कोर्ट में पेश की। परिवादी एडवोकेट नितिन शर्मा ने बताया कि स्टेटस रिपोर्ट से स्पष्ट हुआ है कि वर्तमान समय तक केंद्रीय मंत्री सिंधिया के ट्विटर अकाउंट पर वह विवादित पोस्ट पड़ा हुआ है, जिसमें उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री Digvijaya Singh को देशद्रोही कहा है। अब इस मामले में आगामी 4 दिसंबर को परिवादी एडवोकेट नितिन शर्मा की जांच कथन कोर्ट में दर्ज किए जाएंगे। आखिर क्या था पूरा मामला, आइए जानते हैं।
परिवादी के वकील ने बताया कि यह मामला मानहानि का है। 21 अप्रैल को उज्जैन में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पूर्व मुख्यमंत्री Digvijaya Singh ने केंद्रीय मंत्री सिंधिया के लिए कहा था कि हे महाकाल, congres में अब कोई दूसरा jyotiradityasindhia पैदा मत करना। इसके जवाब में सिंधिया ने भी अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा था कि हे प्रभु महाकाल, Digvijaya Singh जैसा देश विरोधी भारत में पैदा ना हो। वहीं मंत्री तुलसी सिलावट और महेंद्र सिंह सिसोदिया ने भी एक ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने भी Digvijaya Singh के लिए आपत्तिजनक टिप्पणी की। इसके खिलाफ एडवोकेट नितिन शर्मा ने तीनों को लीगल नोटिस भेज माफी मांगने का आग्रह किया। समय सीमा में आग्रह न मानने पर congres लीगल सेल के संभागीय अध्यक्ष एडवोकेट नितिन शर्मा ने परिवाद दायर किया था। नितिन शर्मा ने कोर्ट में क्रिमिनल परिवाद दायर करने का आग्रह किया। कोर्ट ने सुनवाई के बाद ही क्रिमिनल परिवाद दायर किया था।
अब देखना यह है कि आगे क्या कुछ होता है। आगे की अपडेट्स जानने के लिए देखते रहिए Kesariya News। धन्यवाद।